नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों मेरा नाम है हर्ष और एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Harsh CSC info पर। देखिए दोस्तों, आपने CUET का एग्जाम दिया होगा और अगर आप अब Banaras Hindu इंस्टीट्यूट यानी BHU में एडमिशन लेना चाहते हो, उसके लिए अप्लाई करना चाहते हो, तो फॉर्म कैसे अप्लाई होगा पूरा प्रोसेस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, राइट। तो वीडियो कहीं भी आपको स्किप नहीं करनी है और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए इसका जो वेबसाइट का लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप जैसे वहाँ पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आप इस पेज पर आ जाओगे, राइट। अब यहाँ पे आपको साइन इन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर और रोल नंबर डालना है CUET का। दोनों चीज डाल के आपको सिंपली सबमिट पर क्लिक करके लॉगिन अपनी प्रोफाइल कर लेनी है। एंड जैसे ही आप अपनी प्रोफाइल सबमिट करोगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आएंगे, एक आएगा माई एप्लीकेशन का और एक आएगा प्रीव्यू फॉर्म का। मेक पेमेंट का ऑप्शन जब आता है तब आप एक दो स्टेप कंप्लीट कर लेते हो और उसके बाद लॉग आउट करके दोबारा अपनी प्रोफाइल लॉगिन करोगे, देन आपके सामने मेक पेमेंट का ऑप्शन भी आ जाएगा, राइट। सो अब आपको क्या करना है, आपको माई एप्लीकेशन पर क्लिक करना है एंड क्लिक करोगे तो आपके सामने एक पूछेगा कि आपको कौन से कोर्स के लिए अप्लाई करना है। वहां पे दो स्टेप आपके सामने होंगे, वो भी आपको सिलेक्ट कर लेने हैं। एंड उसके बाद आप कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल जाएगा। मैंने वो ऑलरेडी सिलेक्ट कर लिए हैं इसलिए वो यहाँ पे शो नहीं किए हैं, तो आपको वो सिलेक्ट कर लेना, सिंगल ऑप्शन होगा तो वहां पे आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। वो सिलेक्ट करके आप जैसे ही नेक्स्ट स्टेप पे आओगे तो वहां पे आपके सामने होंगे पांच आपके सामने सेक्शन होंगे, लाइट। सबसे पहले आपको एप्लीकेंट डिटेल्स होंगी, अपलोड फोटो सिग्नेचर है, एजुकेशन डिटेल्स है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड है, प्रीव्यू एंड कंफर्म का आपके सामने ऑप्शन होगा। तो आपको वन बाय वन सभी स्टेप जो है वो कंप्लीट करने हैं। सभी के सामने यहाँ पे इनकम्प्लीट लिखा होगा, तो सबसे पहले आपको क्लिक करना होगा एप्लीकेंट डिटेल्स में, राइट। अब एप्लीकेशन डिटेल्स में जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका कैंडिडेट का नाम होगा, फादर नेम होगा, मदर नेम होगा, फोन नंबर आपको खुद से फिल करना पड़ेगा, कैटेगरी और डेट ऑफ बर्थ आपको खुद से फिल करनी पड़ेगी, right. Name, father name, mother name और कैटेगरी और जेंडर, ये चार पांच चीज आपकी ऑलरेडी फिल्ड होंगी और आपको फोन नंबर और डेट ऑफ बर्थ आपको खुद से यहाँ पे फिल करनी होंगी, राइट। ये फिल करने के बाद आपको प्रोसीड एंड सेव पर क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद यहाँ पे आपके सामने फोटो और सिग्नेचर का ऑप्शन आएगा। डायरेक्टली आपको सौ के बी से आपका साइज बड़ा नहीं होना चाहिए फोटो या सिग्नेचर का, और आपका जो फाइल का फॉर्मेट है वो आपका जेपीजी या जेपीईजी का फॉर्मेट आपका होना चाहिए, राइट। आपको सिंपली यहाँ पे अपने फोटो सिग्नेचर अपलोड कर लेने हैं। अगर फोटो साइज का फोटो का साइज या सिग्नेचर का साइज बड़ा है या फिर किसी फाइल का साइज बड़ा है तो आपको छोटा कैसे करना है वो भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। सो अभी वीडियो कंटिन्यू करते हैं और सबसे पहले आपको यहाँ पे फोटो और फिर यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपलोड करके नेक्स्ट स्टेप पर आपको आ जाना है, राइट। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको बिल्कुल ध्यान से अपनी ट्वेल्थ की डिटेल्स फिल करनी है। सबसे पहले यहाँ पे आपको बोर्ड चूज करना है कि आपने ट्वेल्थ क्लास किस बोर्ड से की थी। उसके बाद यहाँ पे आपको पासिंग ईयर चूज करना है कि किस ईयर में आपने ट्वेल्थ पास की है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्कूल का नाम डालना है, परसेंटेज या सीजीपीए जो भी आपके ट्वेल्थ क्लास में मिले हैं आपको वो आपको यहाँ पे चूज करने हैं, राइट। उसके बाद यहाँ पे आपके कितने नंबर आपको मिले हैं ट्वेल्थ क्लास में वो यहाँ पे डालने हैं और कितने में से मिले हैं वो यहाँ पे आपको डालना है, राइट। उसके बाद जैसे आप टैब या ओके पर क्लिक करोगे तो परसेंटेज यहाँ पे ऑटोमेटिक अपने आप उठा लेगा, राइट। उसके बाद यहाँ पे सेव एंड प्रोसीड पे आपको क्लिक कर देना है।
एंड यहाँ पे आपको अपलोड करने हैं अपने डॉक्यूमेंट। सबसे पहले मैट्रिकुलेशन यानी आपको टेंथ की डिटेल, टेंथ की मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करनी होगी। उसके बाद ट्वेल्थ यानी सीनियर सेकेंडरी की मार्कशीट अपलोड करनी है। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो कास्ट सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना होगा। आपकी जो भी, जैसे मान लीजिए अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं तो हो सकता है यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट का ऑप्शन आपके पास आए ही ना, ठीक है। तो आपके पास ऑप्शन ही नहीं आएगा कास्ट सर्टिफिकेट का, डायरेक्टली आपके पास एनटीए का स्कोर कार्ड आपको अपलोड करना होगा। इनकम सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो इनकम सर्टिफिकेट भी आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हो, राइट। उसके बाद अदर डॉक्यूमेंट्स लाइक आपके पास डोमिसाइल है या उसके अलावा और कोई डॉक्यूमेंट आपके पास है तो वो आपको यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड कैसे करना है और अपलोड करते हुए एक गलती आपको नहीं करनी है, वो क्या है, देखिए जैसे आप चूज फाइल पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने फाइल्स ओपन हो जाएंगी। कोई भी फाइल आप चूज करोगे, राइट, जैसे मैंने मान लीजिए ये वाली चूज कर ली, तो देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का पॉपअप आएगा। यहाँ पे लिखा होगा कि आपकी जो फाइल का साइज है वो बड़ा है और आप चाहते हो ऑटो रिसाइज करना, तो प्रेस हेयर आपको यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। लेकिन यहाँ पे आपको कंटिन्यू पर क्लिक नहीं करना। क्यों नहीं करना, देखिए इससे आपकी फाइल तो अपलोड हो जाएगी लेकिन आपकी जो फाइल की क्लैरिटी है वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी और इस कंडीशन में हो सकता है कि आपका जो फॉर्म है वो भी रिजेक्ट हो जाए। तो आपको क्या करना है, जो आपका फाइल का साइज है वो आपको खुद से कम करना है। कम कैसे करना है वो वीडियो क्लास में आपको बताऊंगा। सो आपको इस तरह से आपके डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करने हैं ऑटो रिसाइज करके, आपको खुद से अपने फोटो या जो भी साइज आपकी फाइल का वो खुद से कम करना है और उसके बाद आपको अपलोड करनी है, राइट। ये चीज आपको क्लियर यहाँ पे कर देनी है और उसके बाद आपको सेव एंड प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। एंड देखिए जैसे हम नेक्स्ट स्टेप पर आओगे तो यहाँ पे आपकी डिटेल्स, सभी डिटेल्स शो कर देगा कि आपके नाम वगैरह, फादर, डेट ऑफ बर्थ, जो भी आपकी डिटेल्स होंगी, बेसिक डिटेल्स जितनी भी होंगी सभी शो कर देगा। उसके अलावा यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की डिटेल्स आपको शो कर देगा, टेंथ की और ट्वेल्थ की। उसके अलावा यहाँ पे जो आपके स्कोर आपने किया था वो यहाँ पे आपका शो करेगा, राइट। उसके अलावा कोर्स डिटेल्स यहाँ पे शो करेगा आपकी, डॉक्यूमेंट आपने क्या क्या अपलोड किए है वो यहाँ पे शो करेगा। अगर कोई भी गलती है, कोई भी आपको गलती यहाँ पे दिखती है तो आपको क्या करना है, डायरेक्टली बैक स्टेप पे जाना है और जहां भी आपकी गलती है वो आपको ठीक करनी है, दोबारा से save and proceed, save and proceed करना है और इस तरह से आपका अपना फॉर्म जो है वो सबमिट कर लेना है, राइट। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म पर आपको क्लिक करना है, कंफर्म एंड सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फीस का ऑप्शन आएगा और फीस आपको जो है वो पे कर देनी है। तो इस तरह से आपको अपना फॉर्म फिल करना है, कोई भी गलती नहीं करनी है। फॉर्म को दो से तीन बार आपको क्रॉस चेक करना है। अगर कोई भी गलती है तो हो सकता है कि आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाए और इस तरह से आपका एडमिशन ना हो पाए। तो राइट, अगर फॉर्म में दो मिनट तीन मिनट एक्स्ट्रा लगती है तो वो आप लगा लीजिएगा। कहीं भी आपको कुछ भी समझ में नहीं आता तो आपको वहीं पे फॉर्म छोड़ देना है, आपको यूट्यूब से सर्च करना है, कैफे पे जाके पूछना है, तो कहीं से भी आप पता कीजिए, लेकिन फॉर्म को गलत फिल मत कीजिए, राइट। तो ये बात हो गई फॉर्म की। अब मैं आपको बताता हूँ आपको फाइल का साइज छोटा कैसे करना है। तो आपके पास दो तीन ऑप्शन होते हैं, आप फोटो से कर, जो पेंट होता है कंप्यूटर में पेंट से आप कर सकते हो या फिर आप फोटोशॉप से कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ आपको पेंट से जो साइज है वो छोटा कैसे करना है। देखिए अब मान लीजिए मुझे इस पेज का साइज छोटा करना है तो मैं क्या करूंगा, देखिए यहाँ पे रिसाइज का आपके सब पास एक ऑप्शन होगा, पेंट मेरा राइट राइट, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पिक्सल पर क्लिक करना है। पिक्सल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपके पास अगर अपडेट वर्जन नहीं होगा तो यहाँ पे एक बॉक्स आएगा, उस बॉक्स में आपको क्लिक करके वो राइट क्लिक आपको हटा देना है वहाँ से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको साइज फिल करना है। जैसे मान लीजिए आपकी फाइल का साइज है चार हज़ार है, पाँच हज़ार है, तो उसको हाफ आपको कर देना है। तो जैसे, जैसे मान लीजिए मेरा पाँच सौ के करीब है तो मैं इसको यहाँ पे ढाई सौ कर दूंगा, यानी टू फिफ्टी। टू फिफ्टी करने के बाद यहाँ पे भी मैं इसका जो साइज़ है वो यहाँ भी हाफ कर दूंगा, राइट। तो इस तरह से मेरे को अपना साइज़ जो है वो हाफ करके ओके पर क्लिक कर लेना। और देखिए यहाँ पे मेरे फाइल का जो साइज़ है वो छोटा हो चुका है। इस तरह से आपको फाइल का साइज़ छोटा कर लेना है। और देखिए अब एक स्टेप आपका ये कंप्लीट हो चुका है, फिर भी मान लीजिए आपके फाइल का साइज़ जो है वो छोटा नहीं है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, डायरेक्टली आपको गूगल पर सर्च करना है compress now, C O M P R E S S N O W, right. ये एक वेबसाइट है जहां से आप किसी भी फाइल का साइज छोटा कर सकते हो। आपको सिंपली ये ओपन कर लेना है एंड अपलोड पे आपको क्लिक करना है। अपलोड पे क्लिक करने के बाद आप कोई भी जो भी आपकी फाइल का साइज आपको छोटा करना है वो आपको सिलेक्ट कर लेनी है, राइट। और उसके बाद देखिए यहाँ से इसको स्क्रॉल करोगे या आपको जितना स्क्रॉल करोगे आगे की तरफ उतना फाइल का साइज छोटा हो जाएगा। अब मान लीजिए मेरा eight one eight two one K B का साइज यहाँ पे हो चुका है, तो मैं इसको compress करूंगा एंड compress करके यहाँ पे डाउनलोड पर सिंपली क्लिक करके मैं इस साइज को डाउनलोड कर लूंगा। और देखिए यहाँ पे मेरा आठ सौ इक्कीस के बी की जो फाइल है वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगी और डायरेक्टली मैं इसको जो है अपलोड कर दूंगा। इस तरह से क्या होगा, जो आपकी फाइल की क्लैरिटी है वो बिल्कुल भी खराब नहीं होगी। जिस जो फाइल आपकी पहले थी वही क्लैरिटी आपकी इस फाइल में रहेगी और इस तरह से आपको जो फॉर्म है वो रिजेक्ट नहीं होगा डॉक्यूमेंट्स की वजह से, राइट। तो इस तरह से आपको फाइल का साइज छोटा कर लेना है एंड अपलोड आपको कर देना है। सो, और कोई दिक्कत आपको आती है, कोई भी कोई भी प्रॉब्लम आपको आती है, कहीं कोई एरर आता है, कोई डाउट आपको आता है, तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो या फिर आप मेरे को instagram पे मैसेज भी कर सकते हो। instagram आईडी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, राइट। सो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि और भी ऐसी काफ़ी सारी वीडियोस आपके लिए चैनल पर आती रहेंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। जल्दी मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।